हैं। राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका आपके चैनल Master Key Classes में। आज आज हम पढ़ने वाले हैं NCERT class 6 science का chapter 5 separation of substance, यानी पदार्थों का पृथक्करण। हम लोग चैप्टर 4 को स्किप कर रहे हैं क्योंकि चैप्टर 4 से रिलेटेड क्वेश्चन हमारे कंपटीशन के एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। क्लास शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि आप आए हैं पहली बार इस चैनल पर तो कर दीजिए इसे सब्सक्राइब और दे दीजिए इस वीडियो को एक लाइक। क्लास पसंद आती है तो अपने पांच मित्रों के साथ इसे शेयर करना ना भूलें। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो मित्रों, NCERT सारांश सीरीज में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास 5। चैप्टर का नाम है हमारा पदार्थों का पृथक्करण, separation of substance. ठीक है, अब इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि पृथक्करण क्या होता है, पृथक्करण की हमें आवश्यकता क्यों पड़ती है। आइए समझते हैं पदार्थों का पृथक्करण। सबसे पहले दो या दो से अधिक पदार्थों के मिश्रण को एक दूसरे से अलग करने की प्रक्रिया पृथक्करण कहलाती है। जैसे मृदा, वायु, समुद्री जल और चाय। अब ये क्या है, ये मिश्रण है। मिट्टी कई प्रकार की होती है, उसमें कई तत्व पाए जाते हैं। उसी तरीके से वायु में कई तत्व पाए जाते हैं, गैसें पाई जाती हैं, धूल कण पाए जाते हैं। समुद्री जल में अलग-अलग तत्व, अलग-अलग चीज़ें पाई जाती हैं। और एक साधारण सा उदाहरण चाय का कि इसमें आपके चाय की पत्ती होती है, दूध होता है, पानी होता है, शक्कर होती है। तो ये क्या है, ये सारे एक मिश्रण हैं। ठीक है, पृथक्करण की आवश्यकता, पृथक्करण की आवश्यकता हमें क्यों होती है? किसी पदार्थ को उपयोग करने से पहले हम उसमें से मिश्रित हानिकारक तथा अनुपयोगी पदार्थों को अलग कर देते हैं, जिससे हमें शुद्ध प्राप्त, जिससे हमें शुद्ध पदार्थ प्राप्त हो सके। उदाहरण क्या है, गेहूं के पौधे से गेहूं और भूसे को अलग करना पृथक्करण का उदाहरण है। दही से मक्खन को अलग करना। अब दही और मक्खन दोनों ही हानिकारक या अनुपयोगी नहीं है, लेकिन क्या है, दोनों के उपयोग अलग-अलग हैं। दाल से कंकड़ और मिट्टी को अलग करना, पेट्रोलियम से पेट्रोल, डीजल और केरोसिन प्राप्त करना। खदानों से जो हमें मिलता है पेट्रोलियम मिलता है हमें, और उससे फिर वो क्या है, कच्चा पदार्थ है, रॉ मटेरियल है, तो उससे हम लोग फिर क्या है, पेट्रोल बनाते हैं, डीजल बनाते हैं और केरोसिन बनाते हैं। बाई प्रोडक्ट के रूप में हमें ग्रीस मिलता है।
ठीक है, अब आइए पढ़ते हैं पृथक्करण की विधियाँ। पृथक्करण की यही कोई 10 या 12 विधियाँ हैं। सबसे पहले है हमारा हस्तचयन, जिसे आप सभी ने देखा होगा घर में, खुद भी किया होगा कुछ लोगों ने। इस विधि को बीनना भी कहते हैं। इस विधि के द्वारा गेहूं, चावल तथा दालों से कुछ बड़े मिट्टी के कण या पत्थर को अलग करते हैं, जैसे कि ये कर रहे हैं। ठीक है, और ये इमेज हमारी वही NCERT, इस, इस पाठ में जितने भी, इस चैप्टर में जितनी भी इमेज यूज की गई हैं सारी NCERT के चैप्टर से ली गई हैं। दूसरी विधि हमारी चालन विधि। चालन विधि का उपयोग मिश्रण के दो ऐसे अवयवों को अलग करने के लिए किया जाता है जिनके मापों में अंतर हो, जैसे आटे को छानना, रेत या मोरंग को छानना। ठीक है, आटे को जब हम छानते हैं तो उसमें से क्या है कि भूसी निकलती है, तो वो और आटे का माप अलग-अलग होता है। रेत या मोरंग को छानते हैं तो उससे बजरी निकलती है, उसमें भी जो महीन होता है तो वो हमारा छन जाता है और ऊपर जो बजरी बचती है वो अलग हो जाती है। ठीक है, इसके बाद है आपका थ्रेसिंग। सूखे पौधों की डंडियों से अनाज के दानों को डंडों से पीटकर अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है। वर्तमान में यह काम मशीनों द्वारा होता है, जिसे थ्रेसर भी कहा जाता है। जो गांव से संबंधित लोग होंगे तो उन्हें पता होगा कि थ्रेसर क्या होता है। अब इसमें क्या है कि थ्रेसिंग में क्या होता है कि गेहूं को अलग करना और भूसे को अलग करना। पौधा होता है पूरा गेहूं का, अब उसको क्या है कि पहले जो पीट के, जैसे यहाँ पे किसान दिख रहा है कि वो लोहे के पे या पत्थर पे पीटता था, तो जिससे गेहूं की बाली से गेहूं अलग निकल जाता था और भूसा अलग निकल जाता था। अगला है हमारा 4 नंबर अवसादन। इसे तलछटीकरण भी कहते हैं। ये जो दूसरे नाम दिए हुए हैं ये भी आप याद रखिए, क्योंकि प्रश्न यहाँ से आते हैं कि अवसादन को दूसरे किस नाम से जाना जाता है, तो वहाँ पे आपको ऑप्शन दिए रहेंगे तो उनमें सही करना रहेगा। ठीक है, जब किसी तरल पदार्थ से मिले हुए कण जमीन में बैठ जाते हैं और हम इन्हें अलग कर लेते हैं तो इसे क्या कहते हैं, अवसादन कहते हैं। ठीक है, कैसे कि यहाँ पे जैसे कि आपका ये एक गिलास है और इसमें पानी भरा हुआ है, ठीक है, इसमें आपने क्या किया, मिट्टी डाल दी। अब वो मिट्टी थोड़ी देर में क्या होगी, या बालू थोड़ी देर में नीचे यहाँ पर बैठ जाएगी। ठीक है, तो ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा कहलाया अवसादन। इसके बाद इस विधि द्वारा हम उन्हीं पदार्थों को अलग कर सकते हैं जो आपस में विलय नहीं होते हैं। जैसे अब ये नहीं है कि चीनी का शरबत बना लिया है तो चीनी हम अलग कर लें तो चीनी बैठ जाएगी जाके, तो चीनी तो बैठेगी नहीं क्योंकि वो तो घुल चुकी है। ठीक है ना। हाँ, बालू, अब कोई नया हैंड पाइप लगाया या तो उसमें से क्या है बालू आती है, तो आप क्या पीने के लिए अगर पानी निकालते हैं तो थोड़ी देर के लिए उसको रख देते हैं ताकि जो बालू हो वो नीचे बैठ जाए और साफ पानी ऊपर बना रहे। इस विधि द्वारा अघुलनशील ठोस पदार्थों को द्रव से अलग करते हैं। निस्तारण अगली विधि है हमारी। दो ऐसे द्रवों को अलग किया जाता है जो एक दूसरे में घुलते नहीं हैं, जैसे तेल के, तेल को पानी से इसी विधि द्वारा अलग किया जाता है। नेक्स्ट हमारा है निस्यंदन। इस विधि द्वारा किसी तरल में मिली किसी अविलेय ठोस अशुद्धि को छन्ना पेपर या फिल्टर पेपर की सहायता से अलग किया जाता है कि उसको इस तरीके से आप कीप जैसा बना लेते हैं और बनाने के बाद फिर उसको कीप के अंदर फिट करके और उसमें से पानी को या द्रव को गुजारते हैं तो जो अघुलनशील अशुद्धियाँ होती हैं वो इसमें सोख लेता है या चिपक जाती हैं। क्लियर। इसके बाद आता है हमारा सात नंबर अपकेंद्रण। इसे मंथन विधि के नाम से भी जानते हैं। मक्खन को अलग करने के लिए दूध दही को मथा जाता है, जिससे मट्ठा नीचे रह जाता है और मक्खन ऊपर आ जाता है। मक्खन ऊपर क्यों आ जाता है? क्योंकि मक्खन हल्का होता है। इस, इसके बाद है हमारा निष्पावन। किसी मिश्रण के अवयवों को हवा या वायु के झोंकों द्वारा मिश्रण से पृथक करने की विधि निष्पावन कहलाती है। जैसे किसान हल्के भूसे को भारी अन्न कणों से अलग करने के लिए इस विधि का उपयोग करते हैं। अब यहाँ देखिए, महिला यहाँ पे ये उड़ा रही है तो एक बर्तन से अन्न कण जो है वो नीचे गिर रहे हैं और जो हल्का भूसा है वो यहाँ से उड़ के अलग जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा वाष्पन। द्रव में घुले ठोस को अलग करने के लिए जल को वाष्प में परिवर्तित करने की प्रक्रिया वाष्पन कहलाती है। जहाँ पर जल अधिक मात्रा में होता है वहाँ पर वाष्पन की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। जैसे समुद्र में या बड़े पोखरों में या तालाबों में, नदियों में ये जल वाष्पन की प्रक्रिया क्या होती है, हमेशा निरंतर चलती रहती है। उदाहरण जैसे समुद्र जल से नमक प्राप्त करना। अगली विधि है हमारी संघनन। संघनन जलवाष्प का ठंडा होकर पुनः जल की बूंदों में बदल जाना संघनन कहलाता है। संघनन के द्वारा ही वर्षा की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट है हमारा इलेवन नंबर संतृप्त विलयन। जिस विलयन में कोई पदार्थ एक समय के बाद और अधिक ना घुल सके उस विलयन को संतृप्त विलयन कहते हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है संतृप्त विलयन। जिस विलयन में कोई पदार्थ एक समय के बाद और अधिक ना घुल सके उसे विल, उस विलयन को संतृप्त विलयन कहते हैं। जैसे आप एक गिलास पानी लीजिए और उसमें चीनी घोलना शुरू करिए तो एक स्थिति ऐसी आएगी कि उसमें चीनी घुलना बंद हो जाएगी। ठीक है, तो वो क्या, जब वो स्थिति आ जाएगी कि आपकी चीनी घुलना घुलना बंद हो जाएगी तो वो हमारा कहलाएगा संतृप्त विलयन।
किंतु अब क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि अगर संतृप्त विलयन में एक विलयन संतृप्त विलयन बन चुका है और उसमें और अधिक पदार्थ, वही पदार्थ घोला जाना है तो उसको कैसे घोल सकते हैं? तो उसे किसी पदार्थ को अगर वो संतृप्त विलयन बन गया है तो उसको गर्म करने पर उसमें और अधिक पदार्थ को घोला जा सकता है। अगर आप उस एक गिलास पानी को या एक गिलास शरबत को थोड़ा सा गर्म कर देंगे तो उसमें और शक्कर घोली जा सकती है। क्यों? क्योंकि तब गर्म होने पर पानी के अणु दूर दूर हो जाएंगे तो वहाँ पर उनके बीच में स्पेस आ जाएगा जिससे कि इसे घोला जा सकता है। तो, तो मित्रों, ये थी आज की क्लास। अगर क्लास पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपने पांच मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। और चैप्टर 5 हमारा यहाँ से समाप्त हो गया। अगली क्लास में हम लोग इसके एमसीक्यू पढ़ेंगे, तो उसे ज़रूर ज्वाइन करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।